भग्द के अधीन ओते हैं भगवान, सदन कसाई की कहानी एक कसाई था सदना, वह बहुत इमानदार था, वो भगवान के नाम किर्टन में मस्त रहता था यहां तक की मास को काटते बेशते हुए भी वह भगवान का नाम गुन-गुनाता रहता था एक तीन वह अपनी ही धोन में कहीं जा रहा था, कि उसके पैर से कोई पत्थर टकराया, वह रुख गया उसने देखा एक काले रंग के गोल पत्थर से उसका पैर टकरा गया है उसने वह पत्थर उठा लिया और वह जेब में रख लिया यह सोच कर कि यह मास तोलने के काम आएगा वापिस आकर उसने वह पत्थर मास के वजन को तोलने के काम में लगाया कुछ ये दिनों में उसने समझ लिया कि यह पत्थर कोई साधान नहीं है जितना वजन उसको तोलना होता पत्थर उतने वजन का ही हो जाता धीरे धीरे यह बात फैलने लगी कि सदना कसाई के पास वजन कम करने वाला पत्थर है वह जितना चाहता है पत्थर उतना ही तोल देता है किसी को एक किलो मास देना होता तो तराजू में उस पत्थर को एक तरफ डालने पर दूसरी और एक किलो का मास ही तुलता अगर किसी को दो किलो चाहिए तो वह पत्थर दो किलो के भार जितना भारी हो जाता इस चमतकार के कारण उसके यहां लोगों की भीड जुटने लगी भीड जुटने के साथ ही सदना की दुकान की बिकरी बढ़ गई बात एक सुद ब्रहामन तक भी पहुँची हालां की वह ऐसी असुद जगह पर नहीं जाना चाहते थे जहां मास कटता हो वह बिकता हो किन्तु चमतकारिक पत्थर को देखने की उठसुकता उसे सदना की दुकान तक खींच लाई दूर से खड़ा वह सदना कसाई को मीट तोलते देखने लगा उसने देखा कि कैसे वह पत्थर हर परकार के वजन को बराबर तोल रहा था ध्यान से देखने पर उसके सरीर के रोएं खड़े हो गई भीड के चटने के बाद ब्रहामन सदना कसाई के पास गया ब्रहामन को अपनी दुकान में आया देखकर सदना कसाई परसन भी हुआ और आश्च्री चकित भी बड़ी नम्रता से सदना ने ब्रहामन को बैठने के लिए स्थान दिया और पूछा कि वह उनकी क्या सेवा कर सकता है ब्रहामन बोला तुम्हारे इस चमतकारिक पत्थर को देखने के लिए ही मैं तुम्हारी दुकान पर आया हूँ या यूँ कहें कि ये चमतकारी पत्थर ही मुझे खींच कर तुम्हारी दुकान पर ले आया है बातों ही बातों में उन्होंने सदना कसाई को बताया कि जिसे पत्थर समझ कर वो मास तोल रहा है वास्ताओं में वो सालिग राम जी हैं जो की भगवान का सवरूप होता है सालिग राम जी को इस तरह गले कटे मास के बीच में रखना वे उनसे मास तोलना बहुत बड़ा पाप है सदना बड़ा ही सरल पर करती का भग था ब्राहमन की बात सुनकर उसे लगा कि अंजाने में मैं तो बहुत पाप कर रहा हूँ अनुनए विनए करके सदना ने वह सालिग राम उन ब्राहमन को दे दिया और कहा कि आप तो ब्राहमन हैं अते आप ही इनकी सेवा परीचरिया करके इनहें परसन्य करें मेरे योग्य कुछ सेवा हो तो मुझे अवश्य बताएं ब्राहमन उस साली ग्राम शिला को बहुत सम्मान से घर ले आए घर आकर उन्होंने श्री साली ग्राम को सनान करवाया पंचामरिच से अभिशेक किया वे पूजा अर्चना आरंब कर दी कुछ दिन ही बीते थे कि उन ब्राहमन के सवपन में श्री साली ग्राम जी आए वे कहा हे ब्राहमन मैं तुम्हारी सेवाओं से परसन हूँ किन्तु तुम मुझे उसी कसाई के पास छोड़ाओ सवपन में ही ब्राहमन ने कारण पूजा तो उत्तर मिला कि तुम मेरी अर्चना पूजा करते हो मुझे अच्छा लगता है परंतु जो बगत मेरे नाम का गुणगान कितन करते रहती हैं उनको मैं अपने आपको भी बेच देता हूँ शदना तुम्हारी तरहे मेरा अर्चन नहीं करता है परंतु वह हर समय मेरा नाम गुणगुनाता रहता है जो कि मुझे अच्छा लगता है इसलिए तो मैं उनके पास गया था ब्रहमन अगले ही दिन शदना कसाई के पास गया वह उनको परणाम करके सारी बात बताई वह स्री सालिग राम जी को उन्हें सौप दिया ब्रहमन की बात सुनकर शदना कसाई की आँखों में आसु आ गए मन ही मन उन्होंने मास बेजने खरीदने के कारिये को तिलांजली देने की सोची और निश्चे किया कि यदि मेरे ठाकुर को किर्तन पसंद है तो मैं अधिक से अधिक शमे नाम किर्तन ही करूँगा जय श्री शाम मेरे प्यारे दोस्तों आपको यह कहानी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और आपके अपने चैनल हिंदी स्टोरी किंगडम्स को सब्सक्राइब करें तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद